श्रीकांट मूवी रिव्यू यह फिल्म और से भरी एक यात्रा है जो श्री के उल्लेखनिय जीवन को दर्शाती है कंठ बोला निर्देशक तुशार हीरानंदानी ने सस्ते भावनात्मक हतकंडों का सहारा लिये बिना अंधेपन के कारण श्रीकांट के सामने आने वाली चुनौतियों और संगर्षों को खूपसूर्ती से चित्रित किया है हीरानंदानी की कहानी कहने का ढंग सशक्त है जो दर्शकों को सहानुभूती की भीख मांगे बिना श्रीकांट की दुनिया में खीच लाती है पूरी पटकता में विशेश रूप से पहले भाग में ऐसे कई क्षण हैं जो दिल को छू जाते हैं जिससे दर्शक गहराई से द्रवित हो जाते हैं और उनकी आखों में आंसु आ जाते हैं राज कुमार राव ने श्रीकांट के रूप में एक असाधारन प्रदर्शन किया है जिसमें एक अंधे व्यक्ति को अद्वितिय प्रामानिक्ता के साथ चित्रित किया गया है उनका चित्रण सूक्ष्म है और उनके तौर्टरी के शानदार है जो श्रीकांत के चरित्र के सार को पूर्णता के साथ दर्शाते हैं राव के प्रदर्शन को उसकी उत्कृष्ट प्रतिभा के लिए व्यापक आलोचनात्मक प्रशन सा मिलना तै है वह अपने बहतरीन अभिनय के दम पर पूरी फिल्म को आगे बढ़ाते हैं जोतिका और शरतकेलकर ने अपने बहतरीन प्रदर्शन से बहुत अच्छा समर्थन दिया पुल मिलाकर श्रीकांट एक अच्छी तरह से तैयार की गई बायोपिक है जो श्रीकांट बोल्ला के असाधारन जीवन का जश्ट मनाती है यह उनकी शैक्षनिक उपलब्धियों भारतिय शिक्षा प्रणाली के खिलाफ उनकी कानूनी लड़ाई दिवंगत राश्ट्रपती एपीजे अब्दुल कलाम के साथ उनके गहरे रिष्टे उनकी क्रिकेट यात्रा और उद्यमशीलता की सफलताओं को प्रदर्शित करती है बोलंट इंडस्ट्रीज के साथ बॉलिवुड फिल्मों से संबंधित अधिक नवीनतम अपडेट के लिए बतीजा मूवी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थांक यू